Welcome to Geographia. इसमें हम लोग कवर करेंगे ice ages and Pleistocene glaciation. तो ice age क्या आते हैं? Ice age क्लाइम की हमारी जो हिस्ट्री ऑफ the earth है, इसने कई क्लाइमेट चेंज के फेजेस देखे हैं। तो उन क्लाइमेट चेंज के फेजेस में ऐसे पीरियड जिस टाइम में एक्सटेंसिव कवर, जो अर्थ का सरफेस होता है वो एक्सटेंसिवली कवर होता है आइस शीट के द्वारा, और काफ़ी एक्सटेंसिव एरिया जो प्लान प्लानट का जो एक्सटेंसिव एरिया है वो आइस शीट के कवर के अंतर्गत आ जाता है, तो उसे आइसेस बोलते हैं। आइस का कंसेप्ट लुइस अगासिस ने दिया था 1840 में, और फिर इसमें कुछ मॉडिफिकेशन किया गया था और कॉन्टिनेंटल ग्लेशिएशन का कंसेप्ट दिया गया था जीन डी कारपेंटियर के द्वारा 1841 में। और फिर आगे डिफाइन करते हुए जेम्स गीकी ने, जी ई आई के आई ई है, गीकी ने अठारह सौ चौरानवे में आइस एज बताया कि आइस एज जो होते हैं ना, they are divided into the two phases में डिवाइड होते हैं। तो जो कोल्ड फेज होता है, इंटेंसिवली कोल्ड फेज होता है, उसे ग्लेशिएशन बोलते हैं, और जो रिलेटिवली वार्म पीरियड होता है उसे इंटरग्लेशियल पीरियड बोलते हैं। तो ice age में ग्लेशियल पीरियड कोल्ड पीरियड होता है और इंटरग्लेशियल रिलेटिवली वार्म पीरियड होता है। और ये जो ग्लेशियल और इंटरग्लेशियल पीरियड होते हैं वो भी सब डिवाइडेड होते हैं इनटू सब पीरियड्स में, स्टेडियल्स और इंटरस्टेडियल। तो स्टेडियल्स इंटेंस कोल्ड पीरियड होते हैं और इंटरग्लेशियल पीरियड जो होते हैं they are relatively cooler period होते हैं। तो ये ये जेम्स गीकी ने किया। और अभी तक इंडिया अर्थ की हिस्ट्री पे, सॉरी मैं बार बार इंडिया आता है, अर्थ की हिस्ट्री में, जियोलॉजिकल हिस्ट्री में कई ग्लेशिएशन हुए हैं। सविंद्र सिंह की किताब के हिसाब से, सविंद्र सिंह के बुक में बताया है कि तीन ice ages हुए हैं, एक pre Cambrian ice age, Permo Carboniferous ice age और प्लेस्टोसिन ice age. जबकि जो रिसेंट स्टडीज़ हैं वो बताती हैं कि अर्थ की हिस्ट्री ने पांच ग्लेशिएशंस देखे हैं, huranian glaciation, cryogenian glaciation, एक मिनट, तो huranian glaciation, huranian glaciation जो लगभग 2.4 से 2.1 बिलियन ईयर हुआ था। और इसका मेन कारण ये था कि ये अर्ली प्रोटेरोजोइक इरा में हुआ था, ये अर्ली प्रोटेरोजोइक इरा में हुआ था। तो यहाँ मिस्टेक हो गया, ये यहाँ नीचे, नीचे है, this belong to यहाँ। तो ये अर्ली प्रोटेरोजोइक इरा में हुआ था, ये huranian glaciation 2.4 से 2.1 बिलियन ईयर हुआ था, और ये अर्ली प्रोटेरोजोइक में हुआ था, मीन्स आर्कियन पीरियड में हुआ था। और इसका जो मेन रीजन था, तो ये आर्कियन नहीं, ये प्रोटेरोजोइक आता है, आर्कियन, आर्कियन के बाद प्रोटेरोजोइक, फिर पैलियोजोइक इरा आता है, पैलियोजोइक के बाद मीजोजोइक और फिर सिनोजोइक। तो अगर हम पीरियडाइजेशन किए तो इयोन में डिवाइड करें अर्थ की हिस्ट्री को, तो अर्थ की हिस्ट्री में मेजर चार इवोन है, एक पांच इवोन है, एक हेडियन इवोन, दूसरा आर्कियन इयोन, तीसरा प्रोटेरोजोइक इयोन, चौथा पैलियोजोइक इवोन, फिर मीजोजोइक इयोन और फिर सिनोजोइक इयोन। तो छः इयोन्स में डिवाइड किया जाता है। तो ये प्रोटेरोजोइक इयोन से बिलोंग करता है और प्रोटेरोजोइक इयोन में भी अर्ली प्रोटेरोजोइक से, लेट नहीं, अर्ली प्रोटेरोजोइक से शुरुआत में ही ये डेवलप हो गया था huranian. तो huranian का मेन रीजन ये था कि इस टाइम में ऑक्सीजनेशन, उसे बोला जाता है ग्रेट ऑक्सीजनेशन इवेंट, और इस जो अर्थ के एटमॉस्फेयर से जितने भी ग्रीन हाउस गैसेस थे वो एलिमिनेट हो गए। उसके पीछे क्या रीजन था अभी तक बहुत साइंटिफिकली प्रूव नहीं हुआ है और अच्छा साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जा चुका है। तो सिंपली ये याद रखना है कि पहला जो पीरियड था वो huranian था 2.4 से 2.1 बिलियन ईयर अगो, और ये इसका ये अर्ली प्रोटेरोजोइक इयोन में डेवलप हुआ था और इसका मेन रीजन था ग्रेट ऑक्सीजनेशन इवेंट और elimination of the green house gases, specially जो उस टाइम में मीथेन हुआ करती थी। फिर जो दूसरा पीरियड आता है उस पीरियड को बोला जाता है cryogenian. तो cryogenian जो हुआ था ये लेट प्रोटेरोजोइक में हुआ था। तो प्रोटेरोजोइक में ही दो ग्लेशिएशन हुए, एक अर्ली में हुआ huranian और लेट में जो हुआ उसे उसे बोला जाता है cryogenian. ये 720 मिलियन ईयर अगो से 635 मिलियन ईयर अगो तक फैला था और इसे बोला जाता है कि स्नोबॉल इवेंट बोला जाता है, स्नोबॉल अर्थ इवेंट बोला जाता है। तो लगभग बोला जाता है कि पूरा का पूरा अर्थ आइस कवर हो गया था। इवन जो आइस कवरेज था इक्वेटर में भी आइस कवर हो गया था, इक्वेटर एरिया भी आइस से कवर हो चुका था। तो और इसी इसे बोला जाता है एंड ऑफ आइस। और इसका जो एंड होता है इस आइस का, कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन जब होता है, जब कैम्ब्रियन एज आता है तो ये लेट प्रोटेरोजोइक में आता है। प्रोटेरोजोइक के बाद की क्या स्टार्ट होता है, पैलियोजोइक। पैलियोजोइक का पहला जो इरा होता है, तो पैलियोजोइक एक इयोन है, तो पैलियोजोइक इयोन का जो पहला इरा होता है उस इरा को कैम्ब्रियन इरा बोलते हैं। और कैम्ब्रियन इरा में काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोजन हुआ, प्लांट और एनिमल आए और उस टाइम में जी एस जीज बढ़ना चालू हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ना चालू हो गया और उससे क्या होता है कि ये जो ये जो ग्लेशिएशन था वो धीरे धीरे एंड हो गया। तो दूसरा था cryogenian, तो पहला huranian, दूसरा cryogenian और तीसरा जो ग्लेशिएशन हुआ it happen in the late Ordovician और साइलुरियन के बीच में। तो 450 से 420 मिलियन ईयर अगो ये हुआ था। और इसका इवोल्यूशन, मेन इसका इवोल्यूशन ये था कि उस टाइम प्लांट बहुत से आ गए, प्लांट का काफ़ी ग्रोथ हुआ, स्पेशली लैंड प्लांट्स डेवलप होना चालू हो गए। जब लैंड प्लांट्स डेवलप होना चालू हो गए तो एक्सटेंसिव कवरेज हो गया प्लांट्स का और ऑक्सीजन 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 इमिशन का रेट बढ़ गया और उससे क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड का कंजप्शन बढ़ गया प्लांट के द्वारा में। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो एक ग्रीन हाउस गैस है वो कम हो गई और जिससे क्या हुआ कि ग्लेशिएशन स्टार्ट होना। तो हम लोग जानते हैं कार्बन हाउस गैस एक सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है, तो उससे क्या होता है कि अर्थ वार्मर हो, होता है। तो जब उसकी डिफिशियंसी हो गई तो अर्थ कूल होना चालू हो गया और इसी बोला जाता है कि इंडियन andean_saharan glaciation 450 से 420 मिलियन को ये लेट ऑर्डोविशियन साइलुरियन के बीच में हुआ था। फिर चौथा पीरियड जो आता है उसे बोलते हैं लेटर पैलियोजोइक ice age.
तो लेटर पैलियोजोइक, तो ये ये भी पैलियोजोइक में हुआ था। तो ये पैलियोजोइक के आर्डोविशियन और साइलूरियन ईरा में हुआ था Indian Saharan glaciation. Indian Saharan glaciation ये भी पैलियोजोइक में ही हुआ था और पैलियोजोइक के आर्डोविशियन और साइलूरियन पीरियड में हुआ था। और ये भी पैलियोजोइक में हुआ, जो इसे बोला जाता है ये लेटर पैलियोजोइक आइसेस या इसे परमो कार्बोनिफेरस आइसेस भी बोला जाता है। और ये पर्मियन और कार्बोनिफेरस के पीरियड में हुआ था। ये पर्मियन और कार्बोनिफेरस भी ईरा हैं किसके, पैलियोजोइक एज के। और ये 335 से 260 मिलियन ईयर एगो हुआ था। फिर अगला जो अगला जो आता है Quaternary ग्लेशिएशन। तो Quaternary ग्लेशिएशन कब हुआ था? 2.7 मिलियन ईयर एगो स्टार्ट हुआ था, आज से 2.7 मिलियन ईयर एगो स्टार्ट हुआ था। और प्रेजेंट डे भी एक ग्लेशिएशन का एक ग्लेशिएशन का पीरियड है और अभी तक कंटिन्यू है। ये पैलियोसीन से प्लेस्टोसीन और होलोसीन तक कवर किया है इसने। तो एक बार हम लोग चार्ट में देखें कि कैसे क्या पीरियड है, तो यहाँ इस पे अच्छा दिखाई देगा। हाँ, यहाँ देख सकते हैं, वन मिनट। तो ये देखा जा सकता है यहाँ पर। हाँ, तो इसमें क्या है कि तो ये हम लोग अगर देखें तो जो प्रोटेरोजोइक इरा में एक huranian हुआ, huranian हुआ और दूसरा cryogenian हुआ। तो huranian 2.4 से 2.1 बिलियन ईयर हुआ था। और लेट प्रोटेरोजोइक में, ये अर्ली प्रोटेरोजोइक में हुआ और ये लेट प्रोटेरोजोइक में cryogenian हुआ, 720 से 635 मिलियन ईयर हुआ। फिर कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन स्टार्ट होता है। कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन में बहुत से प्लांट्स और एनिमल डेवलप हुए और इससे क्या हुआ कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ी अपने एटमॉस्फेयर में, अर्थ के एटमॉस्फेयर में। और इससे क्या हुआ कि फिर से ग्रीन हाउस गैस आना स्टार्ट हो गया और डिग्लेशिएशन होना स्टार्ट हो गया। फिर आता है कि आर्डोविशियन, तो ये ये प्रोटेरोजोइक होता है और इसके ऊपर ये इरा जो है ये पैलियोजोइक इरा है, पैलियोजोइक, और ये मीजोजोइक है और ये सिनोजोइक है। तो पैलियोजोइक में, पैलियोजोइक के आर्डोविशियन, लेट आर्डोविशियन और साइलूरियन पीरियड में क्या हुआ था, इंडियन और सहारन हुआ था। तो इंडियन और सहारन ग्लेशिएशन हुआ। फिर कार्बोनिफेरस और पर्मियन के बीच में, ये भी पैलियोजोइक में बिलोंग करते हैं। पैलियोजोइक में दो प्रोटेरोजोइक में ग्लेशिएशन हुए और दो पैलियोजोइक में ग्लेशिएशन हुए। और जो पैलियोजोइक का पहला ग्लेशिएशन था वो आर्डोविशियन और साइलूरियन पीरियड में था, इसे इंडियन सहारन ग्लेशिएशन बोलते हैं। और पैलियोजोइक का जो दूसरा ग्लेशिएशन था वो वो था कार्बोनिफेरस और पर्मियन ग्लेशिएशन, जिसे कुरु आइसेस के नाम से जाना जाता है। और इस टाइम में गोंडवाना लैंड के फॉर्मेशन हुए थे। फिर मीजोजोइक में कोई ग्लेशिएशन नहीं हुआ। याद रखना है कि जो मीजोजोइक इयोन है, मीजोजोइक इयोन में कोई ग्लेशिएशन नहीं हुए। सिनोजोइक ग्लेशिएशन, सिनोजोइक में जो ग्लेशिएशन हुए वो वो टर्सरी पीरियड में नहीं हुए, Quaternary पीरियड में हुए। Quaternary पीरियड में और बेसिकली लेट टर्सरी पीरियड में स्टार्ट होते हैं। ये टर्सरी पीरियड में आते हैं पैलियोसिन, इयोसिन, ओलिगोसिन, मायोसिन और प्लायोसिन। तो लेट प्लायोसिन से स्टार्ट होता है, वो अभी तक कंटिन्यू है। तो पूरा का पूरा Quaternary ग्लेशिएशन ही बोलते हैं इसको। तो Quaternary ग्लेशिएशन हुआ। तो ये पांच ग्लेशिएशन हैं, huranian, cryogenian, Indian, Karoo और Quaternary ग्लेशिएशन। तो ओके, तो इस तरीके से हुआ। अब हम लोग थोड़ा देखते हैं कि Pleistocene Glaciation के बारे में देखते हैं। अभी नहीं, पहले देखते हैं कि क्या क्या थ्योरीज हैं, फिर आएंगे Pleistocene Glaciation पे। हाँ, कि फैक्टर्स या हाइपोथेसिस क्या हैं जो ice ages कॉज करते हैं। तो ढेर सारी हाइपोथेसिस या ढेर सारे फैक्टर्स हैं जो कॉज करते हैं क्या ice ages. Ice age आने के कारण कई ठो हैं। पहला एक hypothesis of topographic relief change है। तो ऐसा माना जाता है कि जब अपलिफ्टमेंट होता है तो तो सी लेवल से हाइट बढ़ती है और हम लोग जानते हैं कि ऊपर जाने पर टेम्परेचर घटता है। तो अपलिफ्टेड लैंडफॉर्म जब ऊपर उठे तो उन पर ग्लेशिएशन होना स्टार्ट हो गया। तो ये बताया जाता है कि अपलिफ्टमेंट और माउंटेन बिल्डिंग ये रिस्पॉन्सिबल थे, होते हैं फॉर the glaciation. लेकिन बहुत कोरिलेशन नहीं मिलता है। जो मेजर ओरिगेनीज हुई और उन पे ice ages की स्टडी किया जाए तो ज़रूरी नहीं कि हर एक ओरिगेनी में ice ages हुए हो। हालांकि ये इस ओरिगेनी में इतना ऊंचे नहीं उठ गए कि वो आइस लाइन के पास पहुंच गए और आइस आइस का एकुमुलेशन होना स्टार्ट हो गया और पूरा ग्लेशिएशन होना चालू हो गया। तो अपलिफ्टमेंट बहुत थोड़े होते हैं, ऐसा नहीं अपलिफ्टमेंट में हज़ार किलो हज़ार मीटर या डेढ़ हज़ार मीटर ऊंचे उठ जाएंगे कि आइस है जो आइस इस आइस लाइन जो होती है उसको क्रॉस कर जाएंगे तब ग्लेशिएशन होगा। तो बहुत एविडेंसेस नहीं बोलते हैं, तो ये बहुत नल हाइपोथेसिस है, इसका बहुत रिलेवेंस नहीं है। फिर दूसरा हाइपोथेसिस है पोलर वांडरिंग। तो ऐसा माना जाया करता था कि पोलर वांडरिंग होती है कि पोल कभी कभी जहाँ पोल पहुँच जाएगा वहाँ पर क्या करते हैं ग्लेशिएशन होगा, तो पोल कभी इक्वेटर पहुँच जाएगा। लेकिन इस हाइपोथेसिस को करेक्ट किया गया और बताया गया कि पोल वांडर नहीं करते हैं, पोल तो फिक्स हैं, रादर प्लेट्स वांडर करती हैं। तो इस टेक्टोनिक्स थ्योरी ने इस थ्योरी को भी रिजेक्ट किया। फिर जो अगली थ्योरी आती है वो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी है। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी ने भी बताया कि कॉन्टिनेंटल का ड्रिफ्ट होता है, जब कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट जब पोल पे होते हैं तो काफ़ी एक्सटेंसिव उस पर ग्लेशिएशन होता है, और जब वो मूव कर जाते हैं इक्वेटर पे तो डीग्लेशिएशन होता है, वहाँ पर प्लांट और एनिमल्स काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश होते हैं। तो ये एक ठीक ठाक थ्योरी है। फिर एक कार्ब सी ओ टू हाइपोथेसिस या इसे अपलिफ्टमेंट एंड विदरिंग हाइपोथेसिस बोलते हैं, अपलिफ्ट विदरिंग हाइपोथेसिस। इस हाइपोथेसिस का ये कहना है कि पहले अपलिफ्टमेंट होता है, जब अपलिफ्टमेंट होता है तो वहाँ पर जो वो वहाँ पर जो डिनोडेशनल प्रोसेसेस में वर्क करना स्टार्ट हो जाती हैं, तो एक्सटेंसिव विदरिंग होता है। तो एक्सटेंसिव विदरिंग में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है उसका बहुत ज़्यादा कंजप्शन होता है। जब कार्बन डाइऑक्साइड का कंजप्शन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट एटमॉस्फेयर में कम हो जाती है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, टेम्परेचर कम हो जाता है और ग्लेशिएशन होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये ठीक ठाक हाइपोथेसिस है ये, लेकिन बहुत बहुत सॉलिड हाइपोथेसिस ये भी नहीं है।
फिर वॉल्केनिक डस्ट हाइपोथेसिस है, और ये मानता है कि जब वॉल्केनिक इरप्शंस होता है तो डस्ट छा जाता है, तो जो इरेडिएशन इरेडिएशन होता है, सन से आने वाली किरणों का जो रेडिएशन होता है, शॉर्ट वेव रेडिएशन जो होता है वो कम हो जाता है, तो अर्थ पे इतना ज़्यादा हीट नहीं आ पाती, इसलिए अर्थ कूल होना चालू हो जाता है। तो ये भी कुछ हद तक ठीक ठाक हाइपोथेसिस है। फिर वेरिएशन है सोलर रेडिएशन, तो कुछ सोलर रेडिएशन और वेरिएशन की हाइपोथेसिस है कि जो सोलर रेडिएशन उसमें वेरिएशन होता है, सन स्पॉट साइकिल्स होते हैं, जब सन स्पॉट ज़्यादा होते हैं तो उस टाइम में टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है, तो उस टाइम में डीग्लेशिएशन होता है, और जब सन स्पॉट बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं तो ग्लेशियर तो इरा ऑफ ग्लेशिएशन आता है। और एक सिम्पसन हाइपोथेसिस है और इसी की एक साइक्लिक थ्योरी दिया सिम्पसन ने। फिर जो अभी recent most widely accepted theory है वो मिलंकोई मिलंकोई साइकिल है। मिलंकोई साइकिल ये मानती है कि तीन फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं, जो सन की लाइट है उस अर्थ पे जो पड़ती है उसको तीन फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं। एक तो टिल्टिंग हो गया, तो टिल्टिंग में ये है कि जो अर्थ का रोटेशन का एक्सिस है वो टिल्ट करता है लगभग चौबीस दशमलव पाँच डिग्री से बाईस दशमलव एक डिग्री, और उसको टिल्ट होने में लगभग एक, एक राउंड मारने में उसको इकतालीस हज़ार ईयर लगते हैं। तो और हम लोग जानते हैं टिल्टिंग से क्या होता है कि अगर आ, तो उसका भी रेडिएशन इन्फ्लुएंस पड़ता है, कभी इक्वेटर पर ज़्यादा पड़ता है रेडिएशन सीधे पड़ता है, तो कभी पोल पे रेडिएशन सीधे पड़ता है। फिर दूसरा दूसरा जो फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है सन के रेडिएशन को वो इसेंट्रिसिटी है। तो इसेंट्रिसिटी क्या है, तो अर्थ जो रोटेट करता है अराउंड the सन वो कभी साइक्लिक, एक प्योर साइक्लिक फॉर्म में डेवलप रोटेट करता है और कभी ओवल शेप में एक hyperbolic path, elliptical path achieve कर लेता है। तो उससे भी क्या होता है कि सन से उसकी डिस्टेंस कम कम और ज़्यादा होती रहती है, जिसका इन्फ्लुएंस पड़ता है ग्लेशिएशन और डिग्लेशिएशन पे। और अर्थ वॉवेल करता है, तो अर्थ वॉवेल करता है तो जो इसकी टिल्टिंग है कभी कभी पूरी रोटेट कर जाती है, तो उसमें लगभग उन्नीस उन्नीस हज़ार से तेईस हज़ार ईयर लगते हैं। तो इस हाइपोथेसिस ने भी एक्सप्लेन करना चाहा कि कैसे क्या कहते हैं होते हैं। तो ऐसे ढेर सारे हाइपोथेसिस हैं। कौन कौन हाइपोथेसिस हैं? एक तो टोपोग्राफिकल रिलीफ चेंज हाइपोथेसिस है, पोलर वांडरिंग हाइपोथेसिस हो गया, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस हो गया, सी टू हाइपोथेसिस या उसे अपलिफ्ट अपलिफ्ट वेदरिंग हाइपोथेसिस हो गया, वॉल्केनिक डस्ट हाइपोथेसिस हो गया, सोलर रेडिएशन हाइपोथेसिस हो गया और मिलांकोविच साइकिल हाइपोथेसिस हो गई। इन सब थ्योरीज ने एक्सप्लेन करना चाहा कि आइसेस आते कैसे हैं। अब थोड़ा प्लीस्टोसिन आइसेस के बारे में देख लेते हैं। तो प्लीस्टोसिन आइस एज जो स्टार्ट होता है लगभग 2.7 मिलियन एगो। तो प्लीस्टोसिन नहीं, ये प्लीस्टोसिन आइस एज जो है ये Quaternary glaciation का पार्ट है। तो Quaternary glaciation India sorry earth पे कब स्टार्ट हुआ? Quaternary glaciation स्टार्ट होता है लगभग 2.7 मिलियन ईयर एगो स्टार्ट होता है। उसमें से हम लोग प्लीस्टोसिन ग्लेशिएशन देखते हैं, इसका बहुत इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट था जो अर्थ की हिस्ट्री में बहुत से जो माफिक चेंजेस लाता है। तो प्लीस्टोसिन ग्लेशिएशन लगभग 1.5 बिलियन ईयर को स्टार्ट हुआ, मिलियन ईयर को स्टार्ट हुआ। और इस टाइम में क्या करते हैं, और लगभग पच्चीस हज़ार ईयर एगो इन आइस शीट का रिट्रीट स्टार्ट हो गया, मतलब पच्चीस हज़ार के बाद सब वार्मिंग पीरियड स्टार्ट हो जाता है। और प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन ने लगभग one fifth of the land, जो पूरे अर्थ का वन फिफ्थ लैंड एरिया था उसको कवर किया था। पिंक और बर्कर के हिसाब से चार फेजेस ऑफ एडवांसमेंट रिट्रीट हुए हैं। तो इसको लोकली अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो जैसे यूरोस यूरेशिया में जो फेजेस थे, पाँच चार फेजेस थे ग्लेशिएशन के, प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन में जो चार फेजेस थे ग्लेशियल पीरियड थे, गुंज गुंज मिंडल रिस वुर्म रिस और वुर्म, ये चार पीरियड थे। और इन्हीं रिस्पेक्टिवली इनको नॉर्थ अमेरिका में बोला जाता है। नॉर्थ अमेरिका में इनका नाम है नेब्रास्कन, कैंसस, इलिनॉइन और विस्कॉन्सिन। तो गुंज मिंडल रिस उर्म इनको नॉर्थ अमेरिका में इनको नेब्रास्कन, कंसस, कंसस, इलिनॉइस और विस्कॉन्सिन। अच्छा, ये ये ग्लेशियल पीरियड थे। तो एक जो एक जो ICE AGE होता है, तो एक ICE AGE में कई हम लोग देखे थे, कई ग्लेशिएशन होता है, हम्म, कई पीरियड ऑफ ग्लेशिएशन होते हैं, उनके बीच में इंटर ग्लेशियल पीरियड्स आते हैं। तो ये ग्लेशियल एज हैं, ये ग्लेशियल एज हैं गुंज, मिंडल, रिस और उर्म। और या फिर उनको अमेरिका में जो नेब्रास्कन, कैंसस, इलिनॉइस और विस्कॉन्सिन, इनके बीच में जो इंटर ग्लेशियल पीरियड थे उन्हें बोला जाता है एफ्टोनियन, याम यामाउथ, यारमाउथ, सैंगमम और उसके बाद अभी जो पीरियड चल रहा है पोस्ट ग्लेशियल पीरियड। तो ये ग्लेशियल हिस्ट्री रही किसका, प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन की। अच्छा, इनके कुछ इफेक्ट हुए, तो इनके इफेक्ट देखते हैं जो प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन हुआ उसका इफेक्ट क्या पड़ा। तो इसका नॉर्थ अमेरिका में इफेक्ट क्या पड़ा कि नॉर्थ अमेरिका में अगर देखा जाए प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन को, तो प्लेइस्टोसिन ग्लेशिएशन में तीन मेजर सीट्स डेवलप हुए, आइस सीट डेवलप हुए, जिन्होंने एक्सटेंसिव जो एक्सटेंसिवली कवर किया करते थे नॉर्थ अमेरिका को। तो लैब्राडोर आइस सीट डेवलप हुई, Labrador ice sheet, Hudson Bay ice sheet और कार्डिलेरियन हाई आइस शीट जो रॉकीज माउंटेन को कवर किया करती थी। और इनका ये काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट हुआ, ये साउथवर्ड नेब्रास्का तक पहुंची थी। और इसके कोरोजन से, इनके विदरिंग और इरोजन से, ये जो ग्लेशियल थे इनके कारण जो विदरिंग और इरोजन हुए, उससे जो ग्रेट लेक्स का भी फॉर्मेशन हुआ। तो ये इन्फ्लुएंस था इनका, या इनका इफेक्ट था नॉर्थ अमेरिका में। इनका इफेक्ट हिमालय में भी पड़ता है। तो हिमालय में क्या एविडेंसेस हैं कि इनका इफेक्ट पड़ा, तो करेवा डिपॉजिट्स जो हैं कश्मीर बेसिन में, ये they are result of the Pleistocene glaciation. और प्लेइस्टोसिन टेरेसेस मिलते हैं हम लोग को कारगिल बेसिन में। और जो मोरानिक रिजेस मिले हैं और यूसुफ वैली, हैंगिंग वैली, गंगोत्री में हो गया या एवरेस्ट पे हो गया, ये सब ये रिमाइंड करते हैं कि जो प्लेइस्टोसिन में ग्लेशिएशन हुआ था उसका बड़ा इन्फ्लुएंस था या उसका इम्पैक्ट हिमालय पे पड़ा। फिर अगर हम जनरल बात करें इन जनरल कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है पड़ा इस ग्लेशिएशन का, तो इस ग्लेशिएशन से ये लगता है कि जो क्लाइमेट जोन्स थे they shift toward the इक्वेटर। तो जो जो पोलर क्लाइमेट होता है वो और साउथवर्ड शिफ्ट हुआ, तो टेम्परेट क्लाइमेट और साउथवर्ड शिफ्ट हुआ और ट्रॉपिकल क्लाइमेट जो था वो श्रिंक कर गया। तो जो जो क्लाइमेट जोन्स थे द शिफ्ट टुवर्ड इक्वेटर, ये एक इफेक्ट पड़ा। दूसरा क्या हुआ, world wide glacio eustatic changes आए सी लेवल में। तो ग्लेशियो ग्लेशियर कारण जो यूस्टेटिक चेंज आते हैं, यूस्टेटिक मीन्स होता है change in the sea level, तो बहुत सी लेवल में चेंज आया। तो सी लेवल डाउन हुआ और सी लेवल डाउन हुआ तो हम लोग जानते हैं कैसे कि प्लेइस्टोसीन प्लेसेस में बहुत ढेर सारे पैसेज हुए और उसी के अलांग ह्यूमन माइग्रेशंस भी हुए थे। तो यही है कि ग्लेशियो यूस्टेटिक चेंजेस देखा गया सी लेवल में। और तीसरा आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट भी हुआ, यहाँ पर ग्लेशिएशन हुआ बढ़ा, वहाँ पर सब्सिडेंस होना स्टार्ट हो गया। सब्सिडेंस कारण क्या हुआ कि साइकिल ऑफ इरोजन रन कर गई या फिर उनकी शॉर्टनिंग हो, होना स्टार्ट हो गया। तो ये कुछ मेजर इन्फ्लुएंस थे। इसके अलावा कुछ माइनर इन्फ्लुएंस के फॉर्म में देख सकते हैं कि प्लेइस्टोसीन ग्लेशिएशन का क्या इन्फ्लुएंस पड़ा। तो फ्लक्चुएशन इन द प्रिसिपिटेशन और रिवर डिस्चार्ज में फ्लक्चुएशन आया। तो जो टेम्परेट रीजन्स थे वहाँ पर नदियों में काफ़ी ज़्यादा पानी कम हो गया और रिवर डिस्चार्ज स्लो हो गया और नदियों का इरोज इरोजिव कैपेसिटी कम हो गई, क्या कि डिस्चार्ज वेलोसिटी कम हो गई। फिर हाइड्रोलॉजिकल कंडीशंस और वाटर बैलेंस में भी काफ़ी चेंज आया। तो अब इतना ज़्यादा प्रिसिपिटेशंस नहीं हुआ करते थे और पूरा का पूरा जो और प्रिसिपिटेशन और इक्वेटल रीजन में भी एक मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस पड़ने लगा ग्लेशिएशन का, तो इसलिए इतना ज़्यादा प्रिसिपिटेशन होना स्टार्ट हो, कम हो गया। और फिर बायोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर हर जगह चेंज पड़ा। एटमॉस्फेयर रिलेटिवली कूल था, बायोस्फीयर में क्या कि जो आइस कवर्ड एरियाज थे वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी कम हो गई। और फिर क्या कहते हैं जो हाइड्रोस्फीयर थे उसमें देखे कि सी लेवल चेंज आ गया। और फिर अगर हम लोग लिथोस्फीयर में बात, बात करें तो ढेर सारे लैंड फॉर्म्स नए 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 डेवलप हुए, ग्लेशियल लैंड फॉर्म्स डेवलप होना स्टार्ट हो गए। तो ये ये था कि हम लोग का प्लेइस्टोसीन का क्या इन्फ्लुएंस पड़ा, तो इसको देख ही लिए हैं। फिर अगर हम लोग इंडिया के रिस्पेक्ट में बात करें तो कि इंडिया में क्या चल रहा था उस टाइम में, तो अगर हम ग्लेशियल इसकी बात करते हैं तो इधर तो ग्लेशियल एज विंध्यन, जब विंध्यन रॉक सिस्टम हम लोग पढ़ते हैं तो लास्ट एपिसोड में हम लोग जब देखे थे डिनोडेशन क्रोनोलॉजी, तो डिनोडेशन क्रोनोलॉजी में जब विंध्यन सिस्टम पढ़ रहे थे तो ये पता चला कि विंध्यन जो साइकिल थी it was interrupted by glaciation. तो हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि जो विंध्यन साइकिल है, ये जो विंध्यन पीरियड है, विंध्यन पीरियड बिलोंग में कि कंटेम्प्रेरी cryogenian glaciation हुआ था। तो विंध्यन पीरियड की कंटेम्प्रेरी cryogenian glaciation हुआ था। और हम ये देख सकते हैं कि पेटेरोजोइक, लेट पेटेरो, अर्ली पेटेरोजोइक में huranian ग्लेशिएशन हुआ था और लेट पेटेरोजोइक में cryogenian हुआ था। और ये लेट पेटेरोजोइक में जो रॉक फॉर्मेशंस हुए थे विंध्यन, तो विंध्यन रॉक फॉर्मेशंस में हम लोग को एविडेंसेस मिलते हैं, ग्लेशियल एविडेंसेस मिलते हैं। फिर ड्रेविडियन में, ड्रेविडियन जो पीरियड था इसमें हम लोग को दो एविडेंसेस मिलते हैं, एक andean_saharan glaciation हुआ था और सबसे ज़्यादा एविडेंसेस जो द्रविडियन पीरियड में मिलते हैं तो वो इंडियन और सहारन जो ग्लेशिएशन हुआ था उसका इन्फ्लुएंस पड़ता है। और जो परमो कार्बोनिफेरस परमो कार्बोनिफेरस ग्लेशिएशन हुआ था उसके एविडेंस हम लोग गोंडवाना स्ट्रक्चर्स में पढ़ते हैं, मिलता है। फिर मीजोजोइक ईरा में तो कोई ग्लेशिएशन हुआ नहीं और Quaternary glaciation के इन्फ्लुएंस मिलते हैं हम लोग को जो प्लेइस्टोसिन के लैंड फॉर्म डेवलप हुए, जैसे कि क्या कहते हैं कि कश्मीर में करेवा का डेवलपमेंट हुआ या फिर जो लैंड फॉर्म डेवलप हुए। तो इस तरीके से हम लोग हिस्ट्री की कैसे डेवलप हुआ, क्या ice ages क्या थे और उनके इन्फ्लुएंस क्या थे, इन सबको हम लोग इसमें देखें। Thank you, thank you very much.